मोदी सरकार की अगनीपत योजना को लेकर देश भर में बवाल हुआ योजना से निराश कई छात्रों ने जान तक दे दी लेकिन मोदी सरकार ने साफ कह दिया है कि अगनीपत योजना को वापस नहीं लिया जाएगा अब अगनीपत योजना को लेकर मेगाला के राजजपाल सत्पाल मलिक ने मोधी सरकार पर तीखी प्रतक्रिया दी है और अगनीवीरों को लेकर दिये गए एक बयान पर कलाश विजेवर्गी को भी ना हजम होने वाली बात कह दी है अपने एक इंटर्विव में सत्पाल मलिक ने कहा ये योजना बहुत अन्याय पूर्ण है या बहुत खराब तरीकी से सोच कर निरणे लिया गया है इस योजना के बाद बच्चों के शादिया नहीं होंगी और ना ही कहीं रोजगार मिलेगा इस पीड़ी का जीवन खराब कर रहे हैं इतना ही नहीं सत्पाल मलिक ने कैलाश विजेवरगी के उस बयान पर भी अपनी परक्रिया दी जिसमें कैलाश विजेवरगी ने योजना के फायदे गिनाते हुए कहा था कि अगर मुझे बीजेपी कार्याले के बाहर सेक्यूरिटी रखनी है तो मैं अगनी वीरों को पराथमिकता दूँगा इस पर सत्पाल मलिक ने कहा कि कैलाश विजेवरगी ने वेहद अपमान जनक बात कही है इसके लिए उन्हें माफी माँगनी चाहिए सच तो यह है कि विजेवरगी गार्ड वनने के लायक नहीं है लोकतंद्र की वज़ा से एमपी वन गए है दोस्तो अगनीपत इस केम पर